दिल्ली महिला आयोग के अध्यक स्वाती मालिवाल को अमेरिका की हावर्ड युनिवरस्टी में आयूजित होने वाले वार्षिक भारत सम्मेलन में बोलने के लिए आमद्रित किया गया है ये सम्मेलन 11 और 12 फरवरी 2013 तक आयूजित किया जाएगा दरसल इससे पहले भी युनिवरस्टी में आयूजित होने वाले इस सम्मेलन में कई भारतिय मंत्रियों से लेकर व्यापारिक नेताओं और प्रभावशाली लोगों की मेजबानी करने का इतिहास रहा है इससे पहले नितिन गटकरी, अमर्तिय सेट, जोया अक्तर, विनोधराय, अजील प्रेंजी, शशी धरूर, पी चितंबरम और महुआ मुईत्रा ने भी सम्मेलन को संबोधित किया है वहीं इस साल DCW अध्यक्ष को लोगतंतर विशय पर सम्मेलन को संबोधित करने के लिए कहा गया है देश में तेजी से बदलते राजनीतिक परिदृषय को देखते हुए उनसे अनुरूत किया गया है कि वे भारतिय लोगतंतर की नीव और अगले 25 वर्षों में हम क्या हासल करना चाहते हैं इस पर विचार रखें स्वाति मालिवाल भारतिय लोगतंतर में महिलाओं की भूमिका और आगे बढ़ने के तरीके पर जमीनी स्तर पर और नीतिगत स्तर पर अपने वर्षों के काम से अपने अनुभव को साजह करेंगी मिले जवानकारी के मताबिक 18 जन्वरी को सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए यात्रा की मंजूरी मांगने की फाइल दिल्ले के उपरा जिपाल विने कुमार सक्सीना को भेजी गई थी जो अनुमूदन के लिए फिलहाल पेंडिंग पड़ी है इस बीद स्वाती मालीवाल ने LG से फाइल को अपरूफ करने की अपिल करते हुए अपने सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए कहा कि ये गर्व की बात है कि आयोग के काम को अंतराश्वे मानिता मिल रही है और मुझे वैश्विक मंच पर भारतिय राजनीती में महिलाओं के भूमिका पर अपने विचार साजा करने के लिए आमंतरत किया गया है उन्होंने कहा कि मैं हावर्ड युनिवर्स्टी की यात्रा करने और अन्य वैश्विक नेताओं के साथ बातचीत करने और अपने देश की सर्वोत्तम प्रथाओं को साजा करने के लिए उत्सुक हूँ मुझे उमीद है कि मुझे जल से जल अपेक्षित मंग्जूरी दी जाएगी ताकि मैं वैश्विक मंच पर भारत के संब्रिध और जीवन्त लोगतंत्र पर अपने विचार साजा कर सकूँ अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या दिली महिला आयो के अध्याक्ष स्वाती मालिवाल को इस सम्मेलन में हिस्ता लेनी के लिए अनुमती दिली के LGV के सक्सेना से मल पाती है या फिर नहीं ग्योरो रुपोर्ट दिली तक कर दो कर दो कर दो कर दो